Hello everyone, welcome to foundation classes by Amit. अगर आप किसी भी teachingexams की तैयारी कर रहे हैं तो ये क्लासेस आपके लिए मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट है। इसलिए अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन पर प्रेस कर ऑल नोटिफिकेशन को आप ऑन कर दें ताकि जब भी कोई क्लास अपलोड हो आपके पास सबसे पहले पहुंचे। अगर आपको किसी तरह का कोई डाउट है, कोई इश्यू है, कुछ पूछना चाहते हैं तो आप इस कॉन्टैक्ट नंबर पर व्हाट्सअप कर सकते हैं। हाँ, साथ में जो टेलीग्राम ग्रुप है आप उसको भी ज्वाइन कर लीजिए, क्योंकि हमने जो टेलीग्राम ग्रुप है उसमें जो पीडीएफ है वो डालनी स्टार्ट कर दी है। टेलीग्राम ग्रुप का जो लिंक है वो आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन के अंदर मिल जाएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। देखिए, आज की जो क्लास है ये हमारी इंग्लिश की क्लास नंबर एट है। सेवन क्लासेस आपकी हो चुकी हैं, आप PLAYLIST में जाकर देख सकते हैं। आपकी जो साइंस की क्लास है, मुझे पता है काफ़ी दिन से जो साइंस है वो मैं अपलोड नहीं कर रहा हूँ। कल से हंड्रेड परसेंट जो कल सुबह है आपको साइंस की क्लास मिलेगी। आप टेंशन मत लीजिए, समय पर आपका सिलेबस भी होगा, आप लगातार बस करते रहिए। और देखिए, आज हम पढ़ने वाले हैं आपके one word substitution. चाहे आप chandigarh prt दीजिए, चाहे आप HTET दीजिए, चाहे फिर आपका D triple S भी हो, आप किसी भी एग्जाम को दीजिए, आपके one word substitution हमेशा पूछे जाते हैं। और मैंने आपको बोला था कि मैं आपको पंद्रह सौ प्लस जो one word substitution है वो कराऊंगा, ठीक है। तो चलिए आज के सेशन को हम स्टार्ट करते हैं। A place of permanent residence, यानी कि वो जगह जहां पर आप परमानेंट रहते हैं ना, वो क्या कहलाती है? आपका डोमिसाइल। यानी कि जहां पे आप परमानेंट रहते हैं उसी जगह का क्या बनता है? आपका डोमिसाइल बनता है ना। तो स्थायी निवास का जो स्थान है ना उसको बोलते हैं अधिवास, यानी कि डोमिसाइल। तो a place of permanent residence क्या कहलाएगा? आपका डोमिसाइल कहलाएगा, याद रखिए आप। आगे बढ़ते हैं। A narrow piece of land connecting two large masses of land, यानी कि वो नैरो पीस ऑफ लैंड, यानी कि जमीन का वो छोटा सा टुकड़ा जो किसी दो बड़े जगह को आपस में जोड़ता है, क्या कहलाएगा? यानी कि दो बड़े भूभागों को जोड़ने वाला भूमि का एक संकीर्ण टुकड़ा, यानी कि छोटा टुकड़ा, क्या कहलाता है? इस्थुमस। और ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है, काफी बार पूछा जा चुका है, तो इसको आप याद रखिएगा, ठीक है। क्या कहलाता है आपका? इस्थुमस कहलाता है। आगे चलते हैं। A place where clothes are kept, यानी कि वो जगह जहां पर जो कपड़े हैं ना वो रखे जाते हैं। तो आप कपड़े कहाँ पे रखते हैं? वार्डरोब के अंदर, यानी कि अलमीरा के अंदर, आपको अच्छे से पता है। तो वह स्थान जहां पर कपड़े रखे जाते हैं क्या कहलाती है? आपकी अलमारी या फिर वार्डरोब जिसे हम बोलते हैं, ठीक है, याद रखिए आप। आगे देखते हैं। A person who rides horses in a races as an occupation. Occupation का मतलब क्या होता है? व्यवसायिक तौर पर, यानी कि व्यवसाय, आपका वो काम है, आपका वो क्या है? व्यवसाय है। तो a person who rides horses, यानी कि वो व्यक्ति जो घोड़ों की क्या करता है? सवारी करता है, एज ए रेसर, ठीक है, रेसेस के अंदर, एज ए ऑक्यूपेशन, अपने व्यवसाय के तौर पे, तो वो क्या कहलाता है? आपका जॉकी कहलाता है। आप समझ गए होंगे, जॉकी बोलते हैं ना। तो एक व्यक्ति जो व्यवसाय के रूप में दौड़ में घोड़ों की सवारी करता है, क्या करता है? सवारी करता है, क्या कहलाएगा? आपका जॉकी कहलाएगा, याद रखिए आप। आगे बढ़ते हैं।
ये सभी आपके प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस हैं। आप ये मत सोचिए कि ऐसे ही हैं, अगर प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस हैं तो सीधा और सिंपल सा है, फिर से आपके पूछे जाएंगे ही जाएंगे, ठीक है। आगे देखिए, a person who shows off his learning, यानी कि वो व्यक्ति जो अपनी किसका ज्ञान का क्या करता है, दिखावा करता है, शो ऑफ करता है, ठीक है। एक व्यक्ति जो अपनी विद्या का प्रदर्शन करता है क्या कहलाता है, आपका पेडेंट कहलाता है। क्या कहलाता है, पेडेंट। याद रखिए आप, P E D A N T। और ये जो स्पेलिंग्स है ना, ये भी आपके मोस्ट इंपोर्टेंट है, आपको याद रखना है, ठीक है। आगे देखिए, मर्डर ऑफ ए किंग, यानी कि राजा की हत्या क्या कहलाती है, आपकी रेजिसाइड कहलाती है। मैंने आपको बताया था पहले भी, मैन की हत्या करने वाला क्या कहलाता है, आपका होमिसाइड, यानी कि किसी भी व्यक्ति की मैन की हत्या करना होमिसाइड कहलाता है। बच्चे की यानी कि भ्रूण की हत्या करना क्या कहलाता है, आपका इन्फेंटिसाइड कहलाता है। क्या कहलाता है, इन्फेंटिसाइड। भाई की हत्या करना क्या कहलाता है, आपका फ्रेट्रीसाइड कहलाता है। ये सारी चीजें मैं आपको बता चुका हूं पहले ही, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, a murder of a brother, देखिए आ गया ना फिर का, मैंने आपको अभी तक बताया जस्ट अभी, क्या कहलाता है आपका fratricide, F R A T R I C I D E, यानी कि भाई की हत्या करना, भ्रातृ हत्या। भ्रातृ का मतलब क्या होता है, आपका भाई होता है, ठीक है। तो मर्डर ऑफ ए ब्रदर यानी कि भाई की हत्या करना क्या कहलाता है, फ्रेट्रीसाइड कहलाता है, आपको याद रखना है। आगे देखिए, डन विद गुड जजमेंट, यानी कि एकदम सही जजमेंट देना क्या कहलाता है, आपका जुडिशियस। क्या कहलाएगा, जुडिशियस। और ये स्पेलिंग्स जो है मोस्ट इंपॉर्टेंट है, आपको याद रखनी है, ठीक है। J U D I C I O U S, judicious, याद रखिए आप। तो अच्छे निर्णय के साथ किया गया कार्य, यानी कि विवेकपूर्ण तरीके से, ठीक है, आपको याद रखना है। आगे बढ़ते हैं, one who is indifferent to pleasure और पेन, यानी कि वो व्यक्ति जिसे ना तो दुख के बारे में पता है ना उसे सुख के बारे में पता है, वो एकदम क्या है, उदासीन है। उसे तो ना तो सुख के बारे में कुछ पता है और ना ही उसे दुख के बारे में पता है कि दुख क्या होता है। तो ऐसा व्यक्ति क्या कहलाता है, ऐसा व्यक्ति कहलाता है आपका स्टोइक। क्या कहलाएगा, स्टोइक कहलाएगा, यानी कि एकांत में जीने वाला ऐसा व्यक्ति जिसे ना तो सुख के बारे में कुछ पता है ना ही दुख के बारे में, यानी कि one who is indifferent to pleasure और पेन, ठीक है, क्या कहलाएगा आपका स्टोइक कहलाएगा, आपको याद रखना है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, short remaining end of a cigarette. देखिए जो सिगरेट पीते हैं तो लास्ट के अंदर आपका एक स्टब बच जाता है, स्टब, यानी कि लास्ट का जो पार्ट होता है ना, जो अलग से होता है, उसको बोलते हैं स्टब, यानी कि सिगरेट का छोटा बचा हुआ जो सिरा होता है उसको क्या बोलते हैं, स्टब बोलते हैं, S T U B, stub. तो आपको याद रखना है ये क्वेश्चन आए हुए हैं तो आप समझ सकते हैं कितने ज्यादा इंपॉर्टेंट है ये, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, Unfair advantages for members of one's own family, यानी कि अपने ही परिवार के जो लोग हैं ना उनको क्या देना, एडवांटेजेस देना। और वो क्या, कैसे एडवांटेजेस आपके अनफेयर यानी कि सही नहीं है, यानी कि अपने ही परिवार के सदस्यों के लिए अनुचित लाभ, यानी कि उन्हें अनुचित लाभ देना क्या कहलाता है, आपका भाई भतीजावाद, जिसको इंग्लिश में हम बोलते हैं नेपोटिज्म।
आपने काफी बार ये वर्ड सुना भी होगा, कुछ समय पहले जो सोशल मीडिया था उसमें भी काफी यूज हुआ था नेपोटिज्म, ठीक है, यानी कि unfair advantages for members of one's own family, यानी कि अपने परिवार के सदस्यों को अनुचित लाभ पहुंचाना क्या कहलाएगा? आपका नेपोटिज्म कहलाता है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। One who speaks for others, यानी कि वो व्यक्ति जो दूसरों के लिए बोलता है क्या कहलाता है? आपका स्पोक्स पर्सन कहलाता है, प्रवक्ता कहलाता है। जैसे गवर्नमेंट है तो गवर्नमेंट की तरफ से जो न्यूज़ वगैरह होते हैं, जब जहाँ पे न्यूज़ वगैरह एंकर करते हैं ना, तो वहाँ पे क्या होता है, सरकार की तरफ से बोलने वाले लोग जाते हैं, है ना, तो वो क्या होते हैं, वो सरकार के प्रवक्ता होते हैं। तो जो दूसरों के लिए बोलता है क्या कहलाता है? आपका प्रवक्ता, यानी कि one who speaks for others क्या कहलाएगा? स्पोक्समैन, ठीक है, क्या कहलाएगा? स्पोक्समैन, आपको याद रखना है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। ए डेकोरेटिव हैंड राइटिंग। अब डेकोरेटिव का मतलब क्या है कि अच्छे से आपने क्या कर रखी है, डेकोरेट कर रखी है, यानी कि आप बोल सकते हैं ब्यूटीफुल, या फिर आप डेकोरेटिव यानी कि सजावटी। तो एक सजावटी जो लिखावट है या लिखाई है, हैंड राइटिंग है, वो क्या कहलाती है? आपकी कैलीग्राफी कहलाती है। और ये जो स्पेलिंग्स है इसको आप हंड्रेड परसेंट याद रखिएगा, calligraphy, C A double L I G R A P H Y, calligraphy, यानी कि एक सजावटी लिखावट क्या कहलाएगी? आपकी सुलेख। सुलेख का मतलब होता है सुंदर लेख। अगर आप इसको हिंदी में देखते हैं ना तो सुलेख का मतलब होता है सुंदर लेख, यानी कि ये डेकोरेटिव हैंड राइटिंग, सुंदर हैंड राइटिंग क्या कहलाएगी? कैलीग्राफी, आपको याद रखना है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। A person who devotes his या her life for the welfare of others, यानी कि वो व्यक्ति जो अपना जीवन है ना दूसरों की अच्छे के लिए, दूसरों की भलाई के लिए क्या कर देता है, समर्पित कर देता है, वो व्यक्ति क्या कहलाता है? आपका परोपकारी, जिसको इंग्लिश में हम बोलते हैं अल्ट्रिस्ट। क्या बोलते हैं? अल्ट्रिस्ट। और ये जो स्पेलिंग है इसको भी आप याद रखना, A L T R U I S T, altruist, यानी कि वह व्यक्ति जो अपना जीवन दूसरों के कल्याण के लिए समर्पित कर देता है, क्या कहलाएगा? आपका परोपकारी कहलाएगा। तो ये चीज आपको हंड्रेड परसेंट याद रखनी है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। One who lends money at a very high interest. अब लेंड्स का मतलब होता है किसी को उधार देना, यानी कि वो व्यक्ति जो बहुत ज्यादा इंटरेस्ट पर, हाई इंटरेस्ट पर लोगों को क्या देता है, पैसे उधार देता है, तो वो क्या कहलाएगा? आपका यूश्योरर कहलाएगा। यूश्योरर, U S U R E R. और ये जो स्पेलिंग है ये भी आपकी इंपॉर्टेंट है, आपको याद रखनी है, ठीक है। तो यानी कि one who lends money at a very high interest, यानी कि हाई इंटरेस्ट पर लोगों को पैसे उधार देने वाला क्या कहलाएगा? यूश्योरर कहलाएगा, आपको याद रखना है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। Study of the nature of God, यानी कि जो ईश्वर है ना, ईश्वर को पढ़ने वाला, ईश्वर के जो स्वरूप का अध्ययन करने वाला जो व्यक्ति है क्या कहलाएगा? आपका थियोलॉजी।
क्या कहलाती है? Theology, study of the nature of God, यानी कि ईश्वर के स्वरूप का अध्ययन क्या कहलाता है? आपकी थियोलॉजी कहलाती है, ठीक है। जैसे ईश्वर को मानने वाला क्या कहलाता है? आपका थिस्ट कहलाता है। और जो ईश्वर में विश्वास नहीं रखता आपका एथिस्ट कहलाता है। और एथिस्ट के बाद में बारे में हम पहले भी पढ़ चुके हैं, A T H E I S T, atheist. और ये होता है आपका theist, T H E I S T, जो भगवान को मानता है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। ए हाफ या hater, a hater of women. देखिए हमने पहले पीछे पढ़ चुके हैं कि जो मनुष्यता से, जो मानवता से नफरत करता है ना, वो तो कहलाता है आपका मिजनथ्रोप। जो किससे नफरत करता है? मानवता से, यानी मनुष्यता है ना, जो व्यक्तित्व है, जो मनुष्य है, मनुष्यता, उनसे ही क्या करता है? नफरत करता है। आपका मिजनथ्रोप कहलाता है। मैं फिर से लिख देता हूं, M I S A N T H R O P E, misanthrope कहलाता है वो व्यक्ति। लेकिन यहां पे बात हो रही है a hater of a woman, यानी कि महिलाओं से नफरत करने वाला क्या कहलाएगा? आपका मिजोगाइनिस्ट कहलाएगा। Misogynist, M I S O G Y N I S T, misogynist आपको याद रखना है, ठीक है। यानी कि स्त्री द्वेषी, स्त्री से द्वेष रखने वाला, द्वेषी का मतलब क्या है? द्वेष, यानी कि नफरत रखने वाला, ठीक है, नफरत करने वाला। आगे देखते हैं, a former student of a school, college और यूनिवर्सिटी, यानी कि फॉर्मर का मतलब होता है पहले, पुराना या पूर्व, ठीक है। तो a former student of a school, college और यूनिवर्सिटी, यानी कि किसी स्कूल में, कॉलेज में या फिर विश्वविद्यालय का जो पूर्व छात्र होता है ना, वो क्या कहलाता है? आपका एलमनस कहलाता है। क्या कहलाता है? एलमनस। और ये जो स्पेलिंग है ये आपकी मोस्ट इंपॉर्टेंट है, आपको याद रखनी है। A L U M N U S, क्या कहलाएगा? आपका एलमनस कहलाएगा, आपको याद रखना है, यानी कि भूतपूर्व छात्र। तो आपको ये चीज याद रखनी है, former student of a school, college और यूनिवर्सिटी, एलमनस। आगे चलते हैं, one who has no money, यानी कि वो व्यक्ति जिसके पास मनी ही नहीं है, वो कहलाएगा, वो क्या कहलाएगा? वो कहलाएगा आपका पोपा, ठीक है, P A U P E R, pauper, आपको याद रखना है, P A U P E R. और एक होता है आपका एक्स्ट्रावेजेंट, हमने कल पढ़ा था, तो कल की क्लास थी उसमें हमने पढ़ा था एक्स्ट्रावेजेंट, यानी कि जो फिजूल खर्ची करता है, क्या करता है? फिजूल खर्ची, जो पैसों की ज्यादा बर्बादी करता है, क्या कहलाता है? आपका एक्स्ट्रावेजेंट कहलाता है। मैं फिर से लिख देता हूं क्लियर एकदम, E X T R A V A G A N T, extravagant. जैसे मैं बता रहा हूं ना आपको, इसी तरीके से आप इनको साइड में लिख, लिख लिया कीजिए, ठीक है। और जो इसकी पीडीएफ है वो मैं आपको टेलीग्राम ग्रुप में शेयर कर दूंगा। आप साइड में जब भी वीडियो देखें ना तो एक्सप्लेनेशन है उसको आप खुद लिखा कीजिए, तब आप ज़्यादा अच्छे से याद रख पाएंगे, ठीक है। आगे चलते हैं, यानी कि जिसके पास धन ना हो क्या कहलाएगा? आपका दरिद्र यानी कि पेपर कहलाएगा। आगे चलते हैं, the art of making maps and charts, यानी कि मैप और चार्ट्स बनाने की जो आर्ट है ना, वो आर्ट क्या कहलाती है? वो कहलाती है आपकी कार्टोग्राफी। क्या कहलाएगी? कार्टोग्राफी। और ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है, आप कैलीग्राफी के साथ इसको कंफ्यूज मत करना। कैलीग्राफी का मतलब होता है अच्छी लिखावट या सुलेख, और कार्टोग्राफी जो होती है वो होती है आपकी art of making maps and charts. Map और जो चार्ट्स होते हैं ना, उनको बनाना, उनको बनाने की जो कला है वो आपकी कार्टोग्राफी कहलाती है। ठीक है, आगे देखिए, मानचित्र एवं चार्ट बनाने की जो कला है यानी कि मानचित्र कला आपको याद रखनी है। आगे बढ़ते हैं, a place where money is coined, यानी कि वो जगह है जहां पर जो आपके पैसे हैं ना, पैसों को गढ़ा जाता है, पैसों को बनाया जाता है, वो जगह क्या कहलाएगी? आपके मिंट कहलाएगी, एम आई एन टी, आप इसको याद रखना। और एक मैंने आपको नुमिस्मेटिस्ट बताया था, नुमिस्मेटिस्ट अगर आपको याद हो तो सिक्कों से रिलेटेड था ये भी। और नुमिस्मेटिस्ट का मतलब क्या होता है? वो व्यक्ति जिसे सिक्के कलेक्ट करने का शौक हो, यानी कि कलेक्ट कॉइन्स, यानी कि वो व्यक्ति जिसे सिक्कों को कलेक्ट करने का जो शौक होता है ना, वो आपका नुमिस्मेटिस्ट कहलाता है। लेकिन जहां पर सिक्के बनाए जाते हैं वो आपका मिंट कहलाता है। दोनों में डिफरेंस है। अगर सिक्के रखने का शौक है, इकट्ठे करने का शौक है, तो आप नुमिस्मेटिस्ट करेंगे। अगर आपको वो जगह मिलती है जहां पर सिक्के बनाए जाते हैं तो आप जाएंगे मिंट के साथ, आपको याद रखना है। आगे बढ़ते हैं, जिसको हिंदी में हम टकसाल बोलते हैं, ये भी आप याद रखना, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, a state where no law and order exist, यानी कि वो जगह जहां पे कोई लॉ ऑर्डर, जो लॉ और ऑर्डर है वो एग्जिस्ट ही नहीं करता है, क्या कहलाती है? आपकी अनार्की। देखिए मैंने आपको उस समय भी बताया था, ये पहले करवा चुका हूं मैं, और तब भी मैंने आपको बताया था, मैंने लॉ और ऑर्डर के बारे में भी बताया था कि किसी भी तरीके से पूछा जा सकता है। वहां पे जब पूछा गया था ना, तो वहां पे इस तरह से पूछा गया था कि वो व्यक्ति जो लॉ एंड ऑर्डर को नहीं मानता या किसी भी सरकार को नहीं मानता, वहां पे एक्चुअल में सरकार के बारे में था कि जो किसी भी सरकार के अंदर विश्वास नहीं रखता है, क्या कहलाएगा? अनार्की। ठीक है, यानी कि अराजक व्यक्ति या अराजकता, यानी कि वह राज्य है जहां कोई कानून या व्यवस्था मौजूद नहीं है, यानी कि कोई लॉ एंड ऑर्डर, कोई सरकार, कुछ भी नहीं है, वो क्या कहलाएगी? आपकी अराजकता कहलाएगी, अराजक सरकार कहलाएगी। ठीक है, याद रखिए आप। आगे बढ़ते हैं, one who is neither intelligent nor dull, यानी कि वो व्यक्ति जो ना तो इंटेलिजेंट है और ना ही डल है, वो व्यक्ति क्या कहलाएगा? भाई सीधा और सिंपल सा है, औसत दर्जे का, यानी कि मेडियोकर। क्या कहलाएगा? मेडियोकर। और ये जो स्पेलिंग है ये भी आपकी मोस्ट इंपोर्टेंट है, याद रखनी है भाई, M E D I O C R E, क्या कहलाएगी आपकी? मेडियोकर, यानी कि one who is neither intelligent nor dull, क्या कहलाएगा आपका? मेडियोकर। ये मोस्ट इंपोर्टेंट है, मैं इसलिए बार बार इनको रिपीट कर रहा हूं ताकि आपको साथ में याद भी करवा सकूं, बार बार रिवाइज करवा के, बार बार बोल के। ठीक है, आगे चलते हैं, वाइल्ड एंड नॉइजी डिसऑर्डर। अब देखिए, यानी कि अचानक से बहुत ही ज्यादा शोर शराबा हो जाना, जैसे होता है ना जंगलीपन, वाइल्ड यानी एकदम बहुत ही अचानक से बहुत ही हाई लेवल पे क्या हो जाना, शोर शराबा हो जाना, क्या कहलाएगा आपका? पेंडेमोनियम, यानी कि जंगली और शोरगुल वाला।
वाइल्ड का मतलब यही है कि एकदम अचानक से सब कुछ हो जाना। Wild and noisy disorder, disorder आप समझते हैं अपोजिट वर्ड है, तो ये कहलाता है आपका पेंडिमोनियम। और जो स्पेलिंग है पेंडिमोनियम ये भी आपकी इंपॉर्टेंट है, P A N D E M O N I U M, ये कहलाएगी आपकी पेंडिमोनियम। फिर से लिख लीजिए आप, P A N D E M O N I U M. आप स्पेलिंग्स को जब बार बार लिख के देखेंगे ना तभी वो आपके याद होगी, आप याद रखना। जैसे मेडियोकर है तो M E D I O C R E, mediocre, याद रखिए आप। आगे बढ़ते हैं। One who does something for the first time, यानी कि वो व्यक्ति जो किसी भी काम को फर्स्ट टाइम कर रहा है ना, क्या कहलाएगा आपका पायोनियर। क्या कहलाएगा? Pioneer, P I O N double E R, pioneer. तो इसका मतलब क्या होता है, जो पहली बार कुछ करता है, यानी कि अग्रणी, जो पहली बार जिसने अभी जस्ट और जस्ट शुरुआत ही की है। और एक मैंने आपको एक्सटेम्पर वो बताई थी, एक्सटेम्पोर। तो एक्सटेम्पोर क्या होता है आपको याद होना चाहिए। एक्सटेम्पोर था आपका विदाउट प्रिपरेशन, विदाउट प्रिपरेशन जब आप कोई स्पीच करते हैं ना तैयार, पहली बार जब कोई स्पीच देते हैं बिना तैयारी के, तो एक्सटेम्पोर। दोबारा स्पेलिंग देख लीजिए आप, E X T E M P O R E, ठीक है, एक्सटेम्पोर। और एक और बताया था मैंने आपको maiden speech, M A I D E N, maiden speech. इसके बारे में मैंने आपको और बताया था। तो जो मेडन स्पीच होती है ना, इसको बोलते हैं आपकी फर्स्ट स्पीच, यानी जब पहली बार कोई स्पीच दी जाती है तो वो आपकी मेडन स्पीच कहलाती है। ये चीज़ भी आपको याद रखनी है, ठीक है। तो ये आपके 25 क्वेश्चंस थे वन वर्ड सब्सटीट्यूशन के। मैंने आपको बताया है, कल मैंने स्पेलिंग्स करवाई थी, आपके 50 स्पेलिंग्स करवाई थी, ठीक है। तो इसी तरीके से इंग्लिश में आपको यहीं से क्वेश्चन मिल जाएगा, इनसे बाहर कुछ भी नहीं मिलेगा। रेगुलर क्लासेस को अच्छे से देखते रहिए, आपका सिलेबस भी हो जाएगा, ठीक है ना, बिल्कुल भी टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। और कल जो सुबह आपकी क्लास आएगी वो आपको साइंस की क्लास मिलेगी, ठीक है। तो आज के सेशन में सिर्फ इतना ही था। Thank you.